Myself sarvesh kaushal, now watching programmers bhava. आज हम लोग python का नेक्स्ट सेक्शन देखेंगे, जिसमें देखेंगे कि operators क्या होते हैं, ठीक है, और python में कौन-कौन से operator दिए गए, क्योंकि हम लोगों ने सी लैंग्वेज में पढ़ा है, सी प्लस प्लस, जावा, सभी में सभी में कोई न कोई operator दिए गए, ठीक है। तो वो किस तरीके के operator अलग हैं python में, ये हम लोग को देखना है। हम लोग types of operator में या operator की पहले बात करें तो operator क्या होते हैं पहले ये हमें जानना पड़ेगा, ठीक है। तो operator क्या होते हैं? Operators are the special symbols that operate on any variable और कांस्टेंट। यानी operator क्या है, कुछ सिंबल्स होते हैं, स्पेशल सिंबल्स होते हैं जो कोई पर्टिकुलर टास्क परफॉर्म करते हैं। किस पे? किसी भी डेटा पे। डेटा कैसा होगा, स्ट्रिंग, इंटीजर, फ्लोट, किसी भी तरीके का हो सकता है। और उस पर ऑपरेशन क्या परफॉर्म करेंगे, जोड़ना, घटाना, गुणा भाग, असाइनमेंट, बिटवाइज ऑपरेशन, यही सारे परफॉर्म करेंगे। इन्हीं सिंबल्स को हम बोलते हैं operator. तो python ने कई तरीके के operator दिए हैं, टोटल सेवन टाइप्स के operator दिए हैं, ठीक है। हम लोगों को इसको देखना है। तो सी सी, सी प्लस प्लस, जावा से थोड़ा सा अलग, यानी कुछ और बढ़ा के दिया है, तो इनको हमें देखना है। अब ये कैसे परफॉर्म करेगा ये हम लोगों को देखना है, समझना है। तो कुछ जो डिफरेंट हैं उन्हें मैं समझाता जाता हूँ, उसका एग्जाम्पल मैं करा दूंगा, आपको समझ में आ जाए। चलिए, तो operator क्या है तो समझ में आ गया। अब types of operator में बात करें तो types of operator में पहला operator है अरिथमेटिक operator, जैसा कि सी लैंग्वेज, सी प्लस सभी में था। इसमें भी प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड ये हम सब जानते हैं, मॉड भी जानते हैं, मॉड रिमाइंडर निकालता है। लेकिन इसके बाद दो स्टार के साथ यहाँ पर दो, ये दो अलग-अलग दिए गए, ये python में दो अलग डिफरेंट है, जिसमें से पावर का एक बनाया गया और एक है फ्लोर के लिए, ठीक है। तो पावर का मतलब क्या है, जैसे टू दी पावर फोर या टू, टू दी पावर टू लिखना है, इसका आंसर लाना है। जैसे टू दी पावर टू का आंसर क्या आएगा, फोर आएगा। तो ये जो है ये operator पावर वाला काम करेगा, बट सी में, सी प्लस में, जावा में, इन सब में ऐसा नहीं दिया गया, ठीक है, समझ में आ रहा है। लेकिन जब इसकी बात करते हैं, दो बार स्लैश लगाते हैं, जहां पर डिवीजन के लिए आप लोग यूज करते थे, ये डिवीजन क्वोशेंट देता था और ये हमें देता था रिमाइंडर, हमें पता है। लेकिन जब इसकी हम बात करते हैं तो ये हमें क्या देता था, ये हमें अभी मैंने बताया कि पावर की वैल्यू रिटर्न करता है। लेकिन जब इसकी बात करते हैं तो फ्लोर, ध्यान रखने वाली बात यह है कि nearest to the division value देता है। नियरेस्ट जैसे, जैसे मैं वैल्यू अगर मान लीजिए फोर फाइव को मैं टू से डिवाइड करता हूँ, जैसे फाइव को मैं टू से डिवाइड करता हूँ, दो बार लगाया, ठीक है, तो ये फ्लोर डिवीजन होगा, इसका जो आंसर आएगा वो टू ही आएगा। बट अगर ये वैल्यू फाइव डिवाइडेड बाई माइनस टू होती तो इसका जो नियरेस्ट, नियरेस्ट जो वैल्यू होगी वो देगा। नियरेस्ट वैल्यू टू आना चाहिए, बट इससे ऊपर फ्लोर मतलब ऊपर ले जाएगा, और क्या आएगा, माइनस टू आना चाहिए था लेकिन आएगा माइनस थ्री।
क्यों? क्योंकि इसका नाम है फ्लोर डिवीजन, ठीक है। लेकिन अगर हम इसी को 5 डिवाइड बाय माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा आंसर? माइनस टू ही आएगा, ठीक है। तो इसे हम इसमें ध्यान रखना है कि फ्लोर डिवीजन में जब वैल्यू निगेटिव होती है उस केस में ये वैल्यू क्या करता है, एक इंक्रीमेंट करके, यानी जो नियरेस्ट वैल्यू होगी उससे ये नियरेस्ट में उसको बढ़ा के देता है, ठीक है। आई होप ये समझ में आया। अभी मैं एग्जाम्पल समझाऊंगा, ये मैंने आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल बना के समझा दिया, ऐसे ही समझाने के लिए, ठीक है। बट अभी मैं एग्जाम्पल समझाऊंगा। आइए जरा कंपैरिजन में, कंपैरिजन या रिलेशनल operator बोलते हैं, जैसे कि greater than, less than, less than, greater than equal to, not equal to, equal equal to, ये सब क्या है रिलेशनल operator, ये तो सेम है जैसे सी सी प्लस में था। अगला आता है असाइनमेंट। ये क्या करता है, वैल्यू को असाइन करता है, कहाँ से, राइट से लेफ्ट की साइड। राइट से लेफ्ट मतलब क्या हुआ, अगर यहाँ पर वैल्यू, अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पर समझाऊँ, ये तो समझ ही रहे हैं हम लोग, बट अगर जैसे मैंने कहा ए इक्वल टू टेन, इसका मतलब टेन की वैल्यू क्या हो रही है, राइट से कहाँ ट्रांसफर हो रही है, लेफ्ट में साइड हो रही है, इसी को बोलते हैं असाइनमेंट operator. अगला आता है लॉजिकल, जो लॉजिकली ट्रांसफर होंगे, जैसे एंड और नॉट। अब सी सी प्लस वगैरह में सिंबल्स दिए गए थे, यहाँ पे आपको लिखना है एंड और नॉट, वही काम करता है जो सी सी प्लस में था, ठीक है, सेम है बट लिखना है यहाँ पे। अगला आता है बिट वाइज operator, जो नंबर्स की बजाय डिजिट्स, डिजिट्स की बजाय बाइनरी नंबर पे काम करते हैं, इसीलिए उनको बिट वाइज operator बोलते हैं। यानी ये क्या करते हैं, बाइनरी नंबर पे काम करते हैं, ठीक है। अब आइए इसमें and operator, and operator, not operator, ठीक है, एंड और, ये पहला है एंड, एंड दूसरा है और, तीसरा एक्स और। एक्स और का मतलब क्या होता है, जिसमें जब दोनों वैल्यूज क्या होंगी, वन की वैल्यू जो हो ऑड होगी तो वन आएगा, अदरवाइज जीरो आएगा, ठीक है, ये होता है। अगला आता है वंस कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। वंस कॉम्प्लीमेंट मतलब किसी भी नंबर की वैल्यू को जब सिंबल्स को इन्वर्ट करना हो, यानी अगर जीरो का वन, वन का जीरो करना हो, उसे बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, वंस कॉम्प्लीमेंट। तो ये टिल्ड सिंबल का यूज करते हैं, इसे टिल्ड सिंबल बोलते हैं, इसे बोलते हैं कैरेट सिंबल, यानी एक्स ओ आर को हम कैरेट सिंबल भी बोलते हैं। अगला आता है लेफ्ट शिफ्ट, इसे लेफ्ट शिफ्ट बोलते हैं क्योंकि लेफ्ट साइड एरो गया हुआ है, और इसे हम बोलते हैं राइट शिफ्ट क्योंकि ये राइट हैंड साइड ट्रांसफर हो रहा है। ये करता है नंबर के शिफ्टिंग करने का काम आता है, ठीक है। आइए जरा मैं एग्जाम्पल समझाऊंगा, समझ में आएगा। अगला आता है मेंबरशिप operator. इसका जनरली यूज हम करते हैं जब आप टपल्स या लिस्ट या डिक्शनरी बनाते हैं, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बनाया है, अगर आपने नहीं देखा तो पिछला वीडियो जरूर देखिए, ठीक है। और उसमें आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कैसे लिस्ट टपल्स वगैरह बनाते हैं, ठीक है। उसमें मेंबर्स पता करने के लिए कि कोई डेटा उस मेंबर, उस लिस्ट या टपल्स में है या नहीं है, तो इसके लिए जनरली हम लूपिंग स्टेटमेंट और इफ एल्स वगैरह का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको हम बाद में देखेंगे, अभी तो मैं एग्जांपल करा नहीं पाऊँगा क्योंकि मैंने आपको लूपिंग स्टेटमेंट और लैडर इफ एल्स वगैरह नहीं पढ़ाया है, तो मैं जब उसको पढ़ाऊंगा तो फिर आपको इसका आंसर दिखाऊंगा। अगला आता है आइडेंटिकल। आइडेंटिकल मतलब आइडेंटिफाई करने के लिए कि जो नंबर है वो सेम टाइप का है, यानी जो डेटा है वो सेम टाइप का है, जैसे टेन टेन टाइप का है, स्ट्रिंग टाइप का भी हो सकता है ए, ठीक है। ए में मैंने टेन दिया, दूसरे में डबल कोट्स में टेन दिया, तो दोनों में देखने में तो वैल्यू सेम लग रही है, बट क्या है, आइडेंटिकल नहीं है। ये हमें पता करने के लिए क्या होता है, आइडेंटिकल operator पढ़ाया गया। तो इज होगा तो ट्रू देगा, इज नॉट होगा तो फॉल्स देगा, ठीक है, ये ध्यान रखना आइडेंटिकल operator. जैसे मैंने कहा एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो मैं कहूँगा कि एक variable है ए नाम का जिसमें पड़ा हुआ है टेन, ठीक है, एक variable है बी नाम का उसमें पड़ा हुआ है टेन ट्वेंटी। ध्यान रखना इस केस में python क्या करता है, दो अलग अलग variable बनाएगा, अलग अलग मेमोरी बनेगी। उस केस में अगर हम यूज़ करते हैं इज नॉट तो ट्रू देगा, अगर इज यूज़ करेंगे तो फॉल्स देगा। बट जैसे ही मैं यहाँ पर वैल्यू टेन रखूँगा तो दोनों वैल्यू क्या है, सेम है, तो ए और बी दो variable अलग अलग नहीं बनेंगे, मतलब अलग अलग तो बनेंगे लेकिन मेमोरी जो बनेगा वो एक ही होगा, यानी ये दोनों एक ही मेमोरी को पॉइंट आउट कर रहे होंगे, क्यों? क्योंकि वैल्यू क्या है, टेन ही तो है। तो उस केस में ये दोनों आइडेंटिकल बताएंगे, ठीक है। तो इस केस को हम बोलते हैं आइडेंटिकल operator. चलिए अब बात आती है कि इसको हम कैसे काम करेंगे, ठीक है। तो इसका काम करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग, ठीक है, मैं python सर्च करूंगा, ठीक है, python सर्च करके python operator में जाऊंगा, जैसा कि मैंने आपको रन कराना बताया है, यहाँ आएंगे और हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ा है कि कैसे ओपन किया जाता है, ठीक है।
python में आएंगे
ओपन करेंगे, ओपन में जाएंगे और यहाँ पर हमारे पास वेरिएबल्स हैं O P one, O P R one मैंने बनाया हुआ है, ओ पी आर वन, ठीक है। इसको ओपन करते हैं, ये प्रोग्राम है। ध्यान से देखिए अभी वैल्यू क्या है, ए में टू है, इसमें मैं फ्लोर और आपको पावर operator समझाता हूँ, ठीक है। तो ए में क्या है, टू है, बी में क्या है, फाइव है, सी में क्या है, सी में वैल्यू निकाली गई, ठीक है। तो मैंने क्या किया, ए पावर टू, इसका मतलब देखा जाए टू में कितनी वैल्यू है, टू दी पावर टू, इसका मतलब यही होगा, इसका मतलब होगा टू दी पावर हम कह सकते हैं टू होगा, यही होगा। वैल्यू क्या आएगी, फोर कह सकते हैं, और आंसर यही आना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ हम कमेंट ऐसे लिख नहीं सकते, कमेंट यहाँ पे लगाने के लिए हम लोग हैज़ का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ऐसे लगा दूंगा, इसका मतलब रिजल्ट जो सी में आना चाहिए क्या आना चाहिए, फोर आना चाहिए। बट यहाँ पर जब आते हैं तो लिखा है B divided by A, B में क्या है, फाइव है, डिवाइडेड बाई टू, इसका मतलब यहाँ पर आंसर क्या आना चाहिए, यहाँ आना चाहिए टू आना चाहिए। चलिए चेक करते हैं, पहले मैंने रन कराया एफ फाइव से, तो आप देख सकते हैं रिजल्ट आ रहा है फोर और वहाँ पे टू आ रहा है। बट अगर हम इसी प्रोग्राम को मैं यहाँ पर जाके मैंने कहा था कि माइनस अगर कर देता हूँ तो माइनस पर भी मैंने क्या बताया था कि यहाँ पर आना चाहिए माइनस, वैसे तो टू आना चाहिए बट यहाँ पे क्या आएगा थ्री, क्योंकि ये फ्लोर डिवीजन है, ठीक है। तो चलिए देखिए जरा आंसर, आप देख सकते हैं कि आंसर यहाँ पर ये देख सकते हैं कि आंसर क्या आ रहा है फोर और यहाँ पे क्या आ रहा है माइनस थ्री आ रहा है, इसी को बोलते हैं फ्लोर डिवीजन। आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी। बट अगला अगर हम प्रोग्राम समझें, प्रिंट कराया गया है, अगला अगर प्रोग्राम समझें तो मैं कहूँगा ओ पी आर टू मैंने बनाया हुआ है, ठीक है।
O P R two dot P I. इस प्रोग्राम को बहुत ध्यान समझना है, ठीक है। सबसे पहले ए में क्या पड़ा है टेन, बी में क्या है ट्वेंटी, अभी मैंने समझाया था। अगर मैं आइडेंटिकल operator इज यूज करूंगा तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, आप खुद सोचिए, यहाँ पे क्या आएगा, फॉल्स आना चाहिए, आना चाहिए ना। लेकिन यहाँ पर क्या आना चाहिए, यहाँ पे आएगा ट्रू, ठीक। लेकिन अब मैंने इसको, मैंने मेंबरशिप operator तो नहीं समझाया इसलिए मैं नहीं समझा सकता, इसको मैं हटा सकता हूँ। मेंबरशिप operator मैं समझाऊंगा तो समझ में आएगा, बट अगर उसको मैंने कहा था लूपिंग स्टेटमेंट वगैरह चाहिए, उसके लिए आप मैं समझाऊंगा तो समझ में आएगा। अब ये तो मैंने लिख दिया। अब ये जरा ए में, ए में वैल्यू क्या पड़ी है टेन, टेन। अब यहाँ बिट वाइज operator हम परफॉर्म करने जा रहा हूँ। बिट वाइज किस पे काम करता है, बाइनरी नंबर पे मैंने कहा था। तो अगर मैं कहूँ टेन का बाइनरी क्या होगा बताइए, वन जीरो वन जीरो होगा, सबको निकालना आता है। टेन का बाइनरी क्या है, वन जीरो वन जीरो है। इसका मतलब जो पहले इधर से अगर हम चलें तो ये वन है, ये टू है, ये फोर है और ये एट है। तो अगर हम जोड़ें तो वन वन पे जोड़ा जाता है, तो एट और प्लस टू कितना, टेन, टेन हो गया। लेकिन इसको कह रहा है शिफ्ट करना है दो उधर साइड, दो शिफ्ट जब करते हैं तो लेफ्ट राइट हैंड साइड में दो जीरो बढ़ा दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ टू है, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर देखा जाए तो जो वैल्यू आएगी वन जीरो वन जीरो तो रहेगा ही रहेगा, इसमें दो जीरो और बढ़ जाएगा। अब दो जीरो बढ़ जाएगा तो वैल्यू क्या हो गई, खुद ही सोचिए। ये वन है, ये टू है, ये फोर है, ये एट है, ये सिक्सटीन है, ये कितना हुआ thirty two, thirty two plus eight कितना आना चाहिए फोर्टी। इसका मतलब बी में क्या आना चाहिए फोर्टी, यानी यहाँ पर जो रिजल्ट आएगा वो आना चाहिए फोर्टी आना चाहिए। अभी चेक करता हूँ। अगला दूसरे में फिर मैंने ए में वैल्यू टेन दिया, ठीक है, और उसमें क्या यूज़ किया है, राइट हैंड operator, ठीक है। राइट हैंड operator में क्या होगा, यानी वैल्यू यहाँ पर क्या थी आप खुद सोचो, वन जीरो वन जीरो था, ठीक। अब यहाँ पर जब आएगा तो ये राइट हैंड साइड में, यानी इसको वैल्यू को शिफ्ट करना है, तो राइट हैंड साइड की बजाय राइट हैंड साइड जाने का मतलब वो लेफ्ट साइड में ये जीरो बढ़ा देगा दो, इसका मतलब ये हुआ रहेगी तो वैल्यू जीरो जीरो ना, तो वन जीरो वन जीरो की बजाय इसको यहाँ जीरो जीरो जो जोड़ देगा। जब जीरो जीरो जोड़ देगा तो ये लास्ट की दो वैल्यूज हट जाएंगी, लास्ट की जब वैल्यू हट जाएंगे तो क्या वैल्यू क्या आएगी बी की, आप समझ गए होंगे, ये वन है ये टू है, इसका मतलब रिजल्ट आना चाहिए यहाँ पर टू आना चाहिए, ठीक है, समझ गए। अगला आता है एक्सओआर operator. अब आप खुद बताइए एक्सओआर operator कैसे काम करेगा। ए की वैल्यू कितनी है टेन, ठीक है, बी की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी, ठीक। आंसर क्या आना चाहिए, आपको दिमाग लगाना है कैसे आना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ से वैल्यू काम कर रहा है, लेकिन अगर हम इस वैल्यू को ए और बी, ए में कितना है वन जीरो वन जीरो, बी में कितना है टू, यानी टेन है इसमें और इसमें टू है। अब इस पे काम करना है। अब इसको जो है अगर हम परफॉर्म करें तो आपको खुद समझ में आएगा, इसका बाइनरी निकालिएगा और आपको बाइनरी निकाल करके इसका कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, ठीक है, कि कैसे ये काम कर रहा है, ठीक है। इसका और इसका, इन दोनों का मैंने दोनों को समझाया है, आपको ये बताना है कि कंप्लीमेंट कैसे काम कर रहा है, इसकी वैल्यू कितनी आएगी और इसकी वैल्यू कितनी आएगी, ठीक है। ये आपको कमेंट बॉक्स करना है, ठीक है। तो मैं इसको आपको रन करा के नहीं दिखा रहा हूँ, रन कमेंट कमेंट कर दे रहा हूँ मैं। अगली आपको कमेंट बॉक्स में इन दोनों का आंसर देना है कि इसका और इसका रिजल्ट क्या आएगा और कैसे आएगा। आपको सॉल्व करके वहाँ पर कमेंट बॉक्स में बताना है कि ए की वैल्यू और बी की वैल्यू का अगर वो एक्सओआर operator, क्योंकि आपको पता है कि ये कौन सा operator है, एक्सओआर, ये कैसा है, कॉम्प्लीमेंट operator है। तो रिजल्ट कैसे आएगा इन दोनों को आपको बताना है। मैंने इन दोनों को समझा दिया, उस तरीके से आप समझ सकते हैं कैसे काम करना चाहिए, ठीक है। चलिए तो मैं इसको पहले रन करा के देख सकते हैं कि पहले में वैल्यू आ रही इज फॉल्स है, इज वाले केस में फॉल्स आया, दूसरे में क्या है, ट्रू आया। क्यों? क्योंकि टेन और ट्वेंटी था, ten twenty not is not है तो ट्रू होगा, टेन ट्वेंटी फॉल्स है, ठीक है। आइडेंटिकल में इज में फॉल्स हुआ। बिट वाइज में मैंने फोर्टी लिखा था और ये मैंने लिखा था टू। चेक कर सकते हैं कि ये आंसर आया। मैंने आपसे रिजल्ट ये मांगा है, आपको कमेंट सेक्शन में आपको आंसर देना है, ठीक है। आई होप आपको operator समझ में आए होंगे। इस तरीके के जितने भी प्रोग्राम्स होंगे हम लोग आगे क्लास में बनाते रहेंगे, ठीक है। I hope, thanks for watching.